तो किसान का बंगाल के चुनाव से क्या लेना देना, केरल के चुनाव से क्या लेना देना? किसान नेता जो फसल बोने का काम करता है, जो हमारा अन्नदाता है, उसका क्या लेना देना किसान का बंगाल से, केरल से और जहां जहां चुनाव हो रहा है। एक तरफ आप कहते हैं, जैसे आपने सवाल पूछा कि एक तरफ आप कहते हैं कि आपका किसी पॉलिटिकल दल से कोई मतलब नहीं, फिर आप ये कहते हैं कि हम सारे जगह जाके ये बात कहेंगे कि BJP को वोट मत देना। वोटर की अपनी मर्जी, वो किसको वोट दे, वो Congress को दे, वो BJP को दे, वो TMC को दे, वो पीएफआई समर्थन वाले लोगों को वोट दे, वो किसी को केरल में वोट दे, आपको क्या फर्क पड़ता है? लेकिन आपको इसलिए फर्क पड़ता है क्योंकि शुरू से ये आंदोलन किसानों का था ही नहीं।
मैम, Kisan Andolan में तमाम तरीके की चीज़ें देखी जा रही हैं और अब भारतीय किसान यूनियन की तरफ से ये कहा जा रहा है कि हम अपने संगठनों को west bengal और केरल भेजेंगे और वहाँ पे लोगों से ये कहेंगे कि BJP को हराने के लिए किसी और कैंडिडेट को वोट दें, और उसके बाद वो ये भी कहते हैं कि हम किसी पार्टी को सपोर्ट नहीं करते। किस तरीके की दो तरीके की बातें कह रहे हैं लोग?
वैसे यही बात हम लोग शुरू से कहते आए हैं कि क्या ये सिर्फ Kisan Andolan है जिस आंदोलन में सीए, एनआरसी, एनपीआर, आज़ादी के नारे लगे, खालिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगे, क्या भारतीय किसान वो है? यही बात तो हम लोग शुरू से तीन महीने से कह रहे हैं। ये खुद अपने आप को परत दर परत खुद एक्सपोज करते जा रहे हैं। एक तरफ आप कहते हैं कि नहीं हमारा खालिस्तानियों से कोई मतलब नहीं, एक तरफ आप ये कहते हैं कि नहीं जो छब्बीस जनवरी को जिसने तिरंगा उठा के फेंका वो किसान नहीं, वो किसान के रूप में कुछ बहरूपी है, कुछ ऐसे आतंकवादी टाइप लोग हैं जो हमारे बीच आ चुके हैं, उपद्रवी टाइप लोग हैं जो हमारे बीच आ चुके हैं, वो BJP के भी लोग हैं। तो अब देखिए बहुत सारी चीज़ें हैं। नंबर वन, अगर वो किसान जो जिसने तिरंगा उठा के फेंका वो किसान नहीं, आप खुद ये बात कहते हैं, यही बात तो हम कह रहे थे कि किसानों के बीच में बहरूपिये हैं, तो अब आप खुद मानते हैं कि बहरूपिये हैं। दूसरी चीज़, आप बार बार ये कहते रहे जो सिंधु सिंधु करके, जो सिद्धू करके लड़का है, जिसको उन्होंने शुरू में ये कहा कि ये BJP का है, BJP का, मैं ये कहती हूँ वो BJP का हो, वो Congress का हो, टांगो उसको, उसको उसी लाल किले पे जहां पे तिरंगे का अपमान हुआ था उसको वहीं सजा होनी चाहिए थी। वो भाग गया, उसने अपने वीडियोस बार बार अपलोड किए, इसके बावजूद जब वो पकड़ा गया तो मनजिंदर सिरसा साहब उन्होंने उसकी मदद की, उन्होंने अपने सोशल मीडिया पे सब जगह डाला कि अभी मेरी सिद्धू से बात हुई और हम लोगों ने उसको पूरी तरीके से ये आश्वासन दिया कि आपको हमारे तरफ से पूरी लीगल मदद मिलेगी। भाई क्यों मिलेगी? कल तक तो आप टीवी चैनल पे मेरे साथ बैठ बैठ के चिल्ला के कहते थे ये BJP का आदमी, BJP, अरे जाने दो उसको जेल। एक तरफ आप उसको कहते हैं BJP का आदमी है, इसको BJP ने भगा दिया, BJP ने चलो भगा दिया, फिर BJP पकड़ के भी लेके आ गई, BJP पकड़ के लेके आई तो सिरसा साहब आप छुड़ा क्यों रहे हैं? आप उसको लीगल असिस्टेंस क्यों दे रहे हैं? ये अपनी बातों में इतना फंस चुके हैं। एक तरफ कहते हैं कि हमारे बीच खालिस्तान मूवमेंट नहीं चल रहा, एक तरफ ये कहते हैं खालिस्तान से हमारे पास पैसे नहीं आ रहे, आईबी ने खुद अपनी रिपोर्ट में दिया कि खालिस्तान से पैसे आ रहे हैं। बहुत सारी चीजें हैं और हर लेवल पे इन्होंने देश को झूठ बोला है, देश को धोखा दिया है। किसानों की आड़ में गरीब मासूम किसानों के कंधे पे बंदूकें रख के चलाई हैं, चाहे वो सिरसा साहब हो जो सिद्धू को मदद कर रहे हो, चाहे वो किसान नेता हो जो लठ बजाने की बातें करते थे, बैरिकेटिंग तोड़ने की बातें करते थे कि आप बैरिकेड तोड़ दो, पुलिस की बैरिकेटिंग तोड़ दो, हम देख लेंगे, हम बचा लेंगे। तो इसका मतलब आप कहीं ना कहीं ये Kisan Andolan नहीं है, Kisan Andolan की आड़ में बहुत कुछ है जो सिर्फ एक एजेंडे के साथ काम कर रही है कि भारत सरकार को घेरना है।
तो किसान का बंगाल के चुनाव से क्या लेना देना, केरल के चुनाव से क्या लेना देना? किसान नेता जो फसल बोने का काम करता है, जो हमारा अन्नदाता है, उसका क्या लेना देना किसान का बंगाल से, केरल से और जहां जहां चुनाव हो रहा है। एक तरफ आप कहते हैं, जैसे आपने सवाल पूछा कि एक तरफ आप कहते हैं कि आपका किसी पॉलिटिकल दल से कोई मतलब नहीं, फिर आप ये कहते हैं कि हम सारे जगह जाके ये बात कहेंगे कि BJP को वोट मत देना। वोटर की अपनी मर्जी, वो किसको वोट दे, वो Congress को दे, वो BJP को दे, वो TMC को दे, वो पीएफआई समर्थन वाले लोगों को वोट दे, वो किसी को केरल में वोट दे, आपको क्या फर्क पड़ता है? लेकिन आपको इसलिए फर्क पड़ता है क्योंकि शुरू से ये आंदोलन किसानों का था ही नहीं। जो गरीब किसान है, अभी परसों मैं एक डिबेट पे थी जी हिंदुस्तान पे, वहां पे ग्रेटर नोएडा में बहुत सारे किसान जिनकी गोभी खराब हुई, मतलब कई कई लाख रुपए का अनाज, कई करोड़ का सब्जी खराब अगर वहां पे हुआ है, तो वो किसान अपनी गोभी लेके कह रहा था कि टिकैत साहब इसको खरीद लो, क्योंकि वो तो गोभी खराब हो गई, उसमें कीड़े लग गए, गोभी तो हमारी बिकी ही नहीं। तो टिकैत साहब आपके पास तो कई पेट्रोल पंप है, टिकैत साहब आपके पास तो बहुत पैसा भी है, आपकी भी जांच होनी चाहिए। मैं तो कह रही हूँ केंद्र सरकार से कि सारे किसान नेताओं की भी जांच करिए कि किसान नेता बन बन के इनके पास जो पेट्रोल पंप, बिजनेस, करोड़ों रुपए की संपत्ति आई कहाँ से? देश के सारे किसान, आप एक तरफ कहते हैं हम फसलों में आग लगा देंगे इस बार की हम फसलें काटेंगे नहीं, वो गरीब किसान ग्रेटर नोएडा वाला वो अपना लाखों रुपए जो उसने लगाए, बीज बोए हैं, जो उसने अनाज और फसल पैदा किया है, वो गोभी लेके खड़ा है, टिकैत साहब ले लो इसको। तो टिकैत साहब ये बताइए कि जिनका आपने नुकसान किया है उन सबकी आप भरपाई करेंगे या आपको तो पैसे मिल रहे हैं? क्योंकि जैसे ही आप बंगाल जाएंगे, आपके खुद के कलीग्स, आपके खुद के साथी जो किसान यूनियन के हैं, जिन्होंने आपका साथ छोड़ दिया, उन्होंने भी कहा कि आप जगह जगह से पैसा जुटा रहे हैं, आपको फंड्स आ रहे हैं, आपको तो अभी केरल और बंगाल जाने के भी फंड्स मिलेंगे। तो अभी ईडी, सीबीआई, जितनी सेंट्रल एजेंसीज हैं, वैसे इन सबको कमर कस लेनी चाहिए किसान नेताओं की जांच करने की।
मैम, यहाँ पर एक टीवी चैनल के द्वारा ये भी खुलासा हो रहा है कि rakesh tikait जैसे कि टेंट खाली हो रहे हैं और ज़्यादा किसान उन टेंटों में नहीं दिखाई दे रहे हैं, तो टीवी चैनल के द्वारा ये भी खुलासे हो रहे हैं कि rakesh tikait दो दो हज़ार रुपये देकर उन किसानों को बुला रहे हैं आंदोलन में।
वैसे अभी कोई बड़ी बात तो है नहीं, हमने शाहीन बाग देखा ही था, पाँच पाँच सौ रुपये वाली बात सामने आई ही थी, पता ही है कि चलो पाँच सौ, बहुत सारे लोग कहेंगे नहीं तो आप झूठ बोल रहे हैं, पाँच सौ पीएफआई से तो पैसे आए थे, ये तो दिल्ली दंगों में ताहिर ने क्या क्या किया है और किस तरीके से उमर खालिद को पैसे मिले, उमर खालिद ताहिर से मिलता है, ताहिर से कहता है भाईजान तुम पैसे की चिंता मत करना, पीएफआई दिल्ली पैसे देगी। अभी एसटीएफ की एक टास्क पुलिस फोर्स ने यूपी के दो लोगों को पकड़ा जिनको उत्तर प्रदेश में अगले कई महीनों में, हाँ पीएफआई से थे, और उन्होंने कई जगह इस तरह के इस तरह का इनका काम था कि वो कुछ दिनों में शायद कहीं बम विस्फोट कर सकते थे, तो एसटीएफ के लोगों ने वहां पकड़ा और वही लोग यहाँ पे पीएफआई दिल्ली शाहीन बाग में छापा भी मारा। तो कहीं ना कहीं तार इनके मैसी बहुत लंबे जुड़े हुए हैं, और अगर ईडी, सीबीआई या हमारी सेंट्रल एजेंसीज, इनकम टैक्स और भी जितनी हमारी एजेंसीज हैं, अगर इनके ऊपर आप शिकंजा नहीं करेंगे तो जैसे ही यूनिफॉर्म सिविल कोड ये लड़ाई यूनिफॉर्म सिविल कोड और पॉपुलेशन कंट्रोल बिल के आने तक चलेगी, इससे ज़्यादा भयानक देश में हो सकता है। क्यों? क्योंकि पीएफआई की एसडीपीआई जो पॉलिटिकल विंग है उसके जनरल सेक्रेटरी या कोई अभी बयान दे रहा था कुछ दिन पहले कि ये अब हम अप्रैल के बाद, क्योंकि होम मिनिस्टर साहब ने कह दिया होम मिनिस्टर के सीए लागू होने जा रहा है, तो जैसे सीए लागू होने देगा ये फिर आज़ादी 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 मांगेंगे। इस बार इनको आज़ाद कर देना चाहिए ऐसे सारे लोगों के ऊपर जो देश के खिलाफ काम कर रहे हैं, जो ग्रेटा थ्रेटा और वो दिशा रवि जैसे लोग हैं। यूएपीए एक्ट के तहत इन सबको उठाइए और इन सबको जेल में डालिए।
मैम, जैसे कि हम अगर Kisan Andolan की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर हम थोड़ी सी बॉलीवुड की बात भी करेंगे। जिस तरीके से अभी रिहाना और मिया खलीफा की तरफ से हमारे देश में जो आंदोलन चल रहा है इसको लेकर जब टिप्पणी की गई थी तो हमारे भी कुछ कलाकार थे जिन्होंने ये कहा था कि ये बात सही नहीं है, उन्होंने करारा जवाब दिया था, जिसमें लता मंगेशकर भी शामिल थी, अक्षय कुमार भी शामिल थे और अजय देवगन भी शामिल थे। अब अजय देवगन के साथ इस तरीके का व्यवहार किया जा रहा है। कनाडा में भी ये गाड़ी रोक रोक के लोगों को परेशान कर रहे हैं Kisan Andolan के नाम पर, और Mumbai में भी अजय देवगन की गाड़ी को घंटों तक रोक लिया जाता है। उनसे कहा जाता है कि पंजाब की साइड नहीं हो, तुम्हारे पेट में दर्द होना चाहिए, तुम्हें सोचना चाहिए, तुम तमाम तरीके की बातें अजय देवगन से की जाती हैं। और उन्हीं का साथ, जिस आदमी ने गाड़ी रोकी उसी का साथ देते हैं मनजिंदर सिरसा जी, और कहते हैं कि भाई उसको तो रिहा करो, उसको रिहाई मिल भी गई है।
मैं आपसे यही कह रही हूँ क्योंकि देखिए बॉलीवुड के बहुत सारे लोगों ने सुशांत के मामले में छः महीने नहीं बोला। अब क्या हुआ, छः महीने में से जब नहीं बोला तो उनकी दुकानें बंद हुई, लेकिन उन दुकानें बंद होने में अब क्योंकि उनकी फिल्में रिलीज़ होने वाली हैं, बहुत सारी आलिया भट्ट की अभी एक फिल्म आ रही है, बहुत सारी, जबकि वो फिल्म का कॉन्सेप्ट बहुत अच्छा है, एक ऐसी महिला के ऊपर है जो वेश्यावृत्ति पे काम किया, लेकिन क्योंकि आलिया भट्ट उसका किरदार निभा रही है इसलिए बहुत चांसेस है कि वो फिल्म फ्लॉप हो जाएगी। जैसे छपाक, आपको याद होगा कि छपाक फिल्म बहुत अच्छी थी, कॉन्सेप्ट इतना अच्छा था, लक्ष्मी अग्रवाल की रियल स्टोरी लाइफ की थी, इतनी अच्छी मूवी थी, लेकिन लोगों ने क्यों रिजेक्ट किया? दीपिका की वजह से। और वहीं अजय देवगन की फिल्म आई थी, अजय देवगन की फिल्म इतनी छप्पर फाड़ के क्यों चली? क्योंकि आप अगर देश के खिलाफ चीज़ें करते हैं तो अब जनता है, और सुशांत के केस में हो चुका है। लेकिन चलिए, आपको देर से अकल आई, आपने, आपने इतनी तो हिम्मत जुटाई। मैं ये बात सचिन और लता मंगेशकर जी के लिए बिल्कुल नहीं कह रही हूँ, मैं उन लोगों के लिए कह रही हूँ जो बॉलीवुड में बैठे हैं, अपने मुंह में घी दही जमाए छः महीने से बैठे थे। लेकिन अगर लता मंगेशकर जी और सचिन ने कोई बात कही, सचिन जी की इतनी इज्जत है, लता जी की इतनी इज्जत है, इसके बावजूद उनको Maharashtra सरकार नोटिस देती है। और अगर आज वो अपने देश के लिए कहते हैं कि भाई हमारे देश का मामला है, हम सलट लेंगे, we are capable enough of seeing कि क्या हो रहा है, हम अपने देश का मामला खुद निपटाएंगे, उसके बावजूद आप इनको घेरेंगे। आप अजय देवगन कल फिल्म सिटी जा रहे थे, अजय देवगन गोरेगांव ईस्ट या वेस्ट में, उनकी उनकी गाड़ी के सामने किसी ने आके बहुत देर तक तमाशा किया, बाद में पुलिस ने उसको पकड़ा। तो आज कोई ज़रूरी है कि हम अपने देश, भाई Kisan Andolan है, बार बार लोग Kisan Andolan की बात कर रहे हैं, तो चालीस संगठन में से ऐसे हैं जो सड़क पे बैठे हैं, जिसमें सबसे बड़े टिकैत साहब हैं, करोड़पति करोड़पति kisan tikait साहब। लेकिन पाँच सौ से ऊपर संगठन है ऐसी जो सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा चुकी है, जो ये कह रही है कि ये बिल हमारे समर्थन में। वो ग्रेटर नोएडा के kisan का क्या करूं जो गोभी लेके खड़ा था।
वो हजारों किसान।
मैम यही बात है मेरी कि एक तरफ ये बोलते हैं कि ये किसान आंदोलन है और दूसरी तरफ चाहे फिर वो बॉलीवुड के स्टार्स हों उन्हें तंग किया जाता है, गाड़ी रोकी जाती है और वैसी ही चीज़ें कनाडा में की जाती हैं। कनाडा में भी हाहाकार मचाया जाता है इस आंदोलन के नाम पर और एक तरफ ये कहते हैं कि हम तो शांतिपूर्वक आंदोलन कर रहे हैं।
देखिए, कनाडा का तो सबसे बड़ी बात जो आपको पता है कि जस्टिस पोइटिक फाउंडेशन जो है, सिख जस्टिस फाउंडेशन कुछ ऐसे करके है वो, और इंटरनेशनल पंजाबी फाउंडेशन, ये सारे वो फाउंडेशन हैं जो इंडिया में ऑलमोस्ट बैन है और ये कनाडा में इनके हेड्स प्रेसिडेंट बैठे रहते हैं, वहाँ से करोड़ों रुपए यहाँ के भारत की धरती पे भेजे जाते हैं, खालिस्तान मूवमेंट को वहाँ से चलाया जाता है। और ये आज की बात नहीं है, जब ऑपरेशन ब्लू स्टार हुआ था वो तब से चल रहा है। खालिस्तान की मांग बहुत सारे लोग करते आए और इस आंदोलन में तो आप देखिए कि लोगों का, लोग बेनकाब हो गए। बहुत सारे लोग जो किसान आंदोलन के नाम पे घुसे थे, लेकिन वो किसान आंदोलन के नाम पे नहीं, वो खालिस्तान चाहिए। मतलब मेरा ये कहना है कि अगर किसान बैठा है तो वहां शर्जील इमाम की तस्वीर लेकर शर्जील को रिहा करो। भारत के किसान जिसको अपने अनाज, आलू, गोभी से मतलब है, वो क्यों, जो रियल अन्नदाता है, वो शर्जील इमाम को रिहा करने की बात क्यों करेगा?
मैम भारतीय किसान यूनियन की तरफ से जो बयान दिया गया है कि bhartiya janta party को हराना है, क्या दो ही राज्य नहीं बल्कि पांच राज्यों में चुनाव होने वाले हैं, क्या कहीं पर भी इन सारी चीज़ों का प्रभाव देखने को मिलेगा?
देखिए, बंगाल अभी रिसेंटली, क्योंकि योगी जी वहाँ पे थे कल, बंगाल को तो मैं साफ-साफ कहती हूँ कि बंगाल के लोग, बंगाल की धरती से, सुभाष चंद्र बोस की धरती से, श्यामा प्रसाद मुखर्जी की धरती से, खुदीराम बोस जी की धरती से इस बार सिर्फ राष्ट्रवाद ही लहराएगा। इस बार बंगाल के लोग किसी ऐसी पार्टी का समर्थन नहीं करेंगे जो बांग्लादेशियों के घुसपैठियों को भारत में लगातार घुसाते आए हैं। और उसको आप सोचिए, लोग यहाँ पे पेट्रोल के दाम महंगे हुए, लोग बहुत परेशान हैं, बात सही है, लेकिन जब आप चार बीवी चालीस बच्चे रखेंगे और उसके लिए आप कहेंगे कि हमको घर भी चाहिए, मकान भी चाहिए, जमीन भी चाहिए, नौकरी भी चाहिए, सरकार से आप भैया दो ही बच्चे पैदा करो। और भारत की जनसंख्या क्या कम है कि आप बांग्लादेश, पाकिस्तान, कश्मीर में पाकिस्तान से, बंगाल में बांग्लादेश से, आसाम से उधर आप घुसपैठियों को भी बिठाइए, घर में घुसाइए। आप हमारे हिस्से की जमीन, हमारे हिस्से की नौकरी, हमारे हिस्से का खाना आप घुसपैठियों को देंगे और फिर सरकार के लिए हाय हाय करिए कि हमें सरकार से सब कुछ चाहिए। इस बार बंगाल में आप देखिएगा, कल मैं पूरा, कल जो वहां पे चुनाव हुआ उसको मैं देख रही थी, जैसे ही योगी जी आए, मतलब दो मिनट तक योगी जी हंसते रहे स्टेज पे, क्योंकि जय श्री राम जय श्री राम के नारे लग रहे थे। लोगों में इतना उत्साह है, इतना उत्साह है, इस बार घुसपैठियों वाली सरकार को जड़ से उठा के जनता फेंक देगी।
Thank you ma'am.